Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे making of the Indian constitution. इस टॉपिक की सिग्निफिकेंस को समझो, यहां पर ये टॉपिक क्यों आया है इस चीज को भी समझिए। पिछले वीडियोस में हम लोगों ने पढ़ा कि साउथ अफ्रीका की कहानी क्या रही, साउथ अफ्रीका में किस तरह से संघर्ष किया गया अपनी आज़ादी के लिए। अब साउथ अफ्रीका से आगे बढ़ते हैं, अगर हम उनके स्ट्रगल से अगर सीखते हैं तो हमें एक चीज़ समझ में आती है कि कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत क्या है। Why do we need a constitution? We have discussed this thing in the previous topic. अब हम बात करते हैं हमारे अपने घर की, ठीक है। We are coming to the topic making of the Indian constitution, कि Indian Constitution किस तरह से बना, ठीक। Indian Constitution किस तरह से बना, क्या स्थिति रही होगी, तो आप देखेंगे तो वो क्या रास्ता हमने तय किया जिसके थ्रू हमें कॉन्स्टिट्यूशन बन, मतलब हमने हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। फिर उसके आगे अगर आप जाओगे तो आप देखोगे तो किन लोगों ने बनाया, तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या थी, किस तरह से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, हम क्यों वो पुराने कॉन्स्टिट्यूशन को आज भी चला रहे हैं। तो इस सारे टॉपिक्स को हम एक एक करके पढ़ेंगे, एक वीडियो में एक टॉपिक। यहाँ पे जो टॉपिक है making of the Indian constitution, इस टॉपिक में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, क्या स्थिति थी उस समय पे, उस समय पे क्या सिचुएशन थी, इस चीज को हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो the situation under which Indian constitution was made, ठीक है, तो यहां एक क्वेश्चन मार्क है कि what was the situation. तो it was not easy for the constitution makers. संविधान बनाना बहुत आसान नहीं था। क्यों? क्या होता है ना कि आप कुछ भी काम कर रहे हैं तो आप वो काम कर पाओगे नहीं कर पाओगे, वो आपकी पोटेंशियल से ज्यादा किस चीज पे डिपेंड करता है, आपको एनवायरनमेंट क्या मिल रहा है, ठीक है, आपको क्या सर्कमस्टेंसेस मिल रहे हैं, आपकी सिचुएशन क्या है। फॉर एग्जाम्पल मुझे पढ़ाना है अभी, अब क्या हो रहा है कि यहाँ एसी बंद है मान लो, ठीक है, अभी तो चल रहा है, ठीक है, एसी बंद है यहाँ पे, फिर क्या हो रहा है दूसरी तरीके से बहुत शोर शराबा हो रहा है, जैसे अगर आप देखेंगे तो क्या लाइट प्रॉपर नहीं है, कंटेंट नहीं है, तो वो सर्कमस्टेंसेस फेवरेबल नहीं रहेगी तो मैं कैसे पढ़ा पाऊंगा बताओ, क्लियर। उसी तरह से क्या है, उसी तरह से अगर आप समझोगे तो जब संविधान बनाना था तो देश में सब कुछ सही नहीं था, बहुत सारी समस्याएं थी और उन समस्याओं के बीच में एक ऐसा संविधान बना देना which is considered one of the finest constitution in the world is a point to be appreciated, ठीक है। इस चीज के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को अप्रिशिएट करना चाहिए कि इतना प्यारा इतना सुंदर कॉन्स्टिट्यूशन बना के दिया। क्लियर हुआ? तो अगर जैसे हम देखें तो सिचुएशन क्या थी, तो it was not easy for the constitution makers. India's constitution was also drawn up under very difficult circumstances, ठीक है। जिस तरह से आपने साउथ अफ्रीका का एग्जांपल देखा है कि उन्होंने अपना जब कॉन्स्टिट्यूशन बनाया तो सिचुएशंस उतनी आसान नहीं थी, ब्लैक्स और व्हाइट्स के इसमें डिफरेंसेस थे, ऑपरेसर्स और ऑपरेस्ड साथ में मिलकर कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, सही चलेगा नहीं चलेगा, मल्टीपल क्वेश्चंस थे, लेकिन वो एक रेनबो नेशन की तरह इमर्ज हुआ, एक सक्सेसफुल कॉन्स्टिट्यूशन उन्होंने बनाया। तो ठीक उसी तरह से उनसे पहले ही हमने क्या किया था, उनसे पहले ही अगर देखोगे साउथ अफ्रीका से तो we had also made a finest constitution in the world. Clear हुआ? तो क्या सिचुएशन थी, लेकिन क्या समस्याएं थी, क्यों आसान नहीं था, वो अगर समझे हम तो ये रहे पॉइंट। देखो सबसे पहली चीज क्या है, the people of India were emerging from the status of subjects to that of citizens. पहले हम पहले हम लोगों ने किस चीज का स्टेटस होल्ड करके रखा था, सब्जेक्ट्स का। We were subject to the British nation, ठीक है, we are subject to the British parliament, कि ब्रिटिश पार्लियामेंट जो है वो हमें क्या कर रही थी, अब जैसे आपको समझना, अत्याचार कर रही थी, हमें एक्सप्लॉइट कर रही थी, जो भी उन्हें ठीक लग रहा था वो कर रही थी, ठीक है। लेकिन अब क्या है, आजादी मिलने के बाद we became citizens, हम नागरिक बन गए। अब जब नागरिक बनोगे आपके दायित्व रहेंगे, आपके अधिकार भी आएंगे, आपके दायित्व भी रहेंगे, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आएगी, राइट्स के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज आना तय है। तो क्या है, और फिर जैसे आपने पढ़ा है चैप्टर वन में हमने पढ़ के आए, कनेक्ट करते चला करो, तो हमने क्या पढ़ के आए थे कि डेमोक्रेसी किस चीज पर बेस्ड होती है, पीपल सेंट्रिक होती है, it is the people of the country who are going to govern the country democracy के अंदर। तो उसके चलते क्या है कि जो सब्जेक्ट्स थे वो सिटीजन्स बन रहे थे, उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ रही थी, अब उन्हें देश चलाना है। अभी तक जो कंडक्टर ही करा करते थे अब उन्हें ड्राइवर बनाया गया है, तो समझ लो रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है ना। तो उस तरह से क्या है, उस तरह से आपको चीजों को समझना होगा कि we were not trained for that, ठीक है, ट्रेनिंग नहीं मिली थी किसी भी तरह से कि कैसे देश चलाएंगी जनता, डेमोक्रेसी में जनता ही देश चलाती है, कहने के लिए तो यही है ना। तो ये वाला पॉइंट था। फिर क्या है, the country was born through a partition on the basis of religious differences, ठीक है। अब ये एक बड़ी चुनौती थी उस समय पे कि हमारा देश जो है, हमारा देश जो है इतना बड़ा विशाल देश था, लेकिन उसका क्या होता है, विभाजन होता है, पार्टीशन होता है, डिवीजन होता है, और वो भी on the basis of religion. अब on the basis of religion होता है तो उसके चलते क्या है कि रिलीजियस हार्मनी जो थी ना, धार्मिक कह सकते हैं जो शांति थी वो भंग हो गई। क्यों? क्योंकि आप जिसे देखोगे तो रिलीजन के बेसिस पे जब डिवीजन हुआ तो हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच में राइट्स होते हैं, बहुत ज्यादा दंगे होते हैं, ठीक है, सफर करना पड़ता है जो बॉर्डरिंग एरियाज है उन्हें लोग, जैसे देखो आप कंट्रीज को भी अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान ने अपने आप को क्या डिक्लेयर कर दिया, कि इस्लामिक कंट्री डिक्लेयर कर दिया, तो वहां जो हिंदूज रह रहे थे उन्हें डर था। इंडिया ने अपने आप को एक सेकुलर कंट्री डिक्लेयर किया, सेकुलर कंट्री है इंडिया, तो उसके चलते क्या, उसके चलते यहाँ पे अब हमें विश्वास दिलाना था जो माइनॉरिटीज थी कि आपके राइट्स का एक्सप्लॉयटेशन नहीं होगा। तो ये सारी चीजें आपको कॉन्स्टिट्यूशन में इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगी। कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे आप, देश का भविष्य लिख रहे थे, तो उस देश के भविष्य में सबको होप्स दिखना चाहिए। ये एक क्या है, एक तरह से कह सकते हैं ना, परफॉर्मेंस प्रेशर था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स के ऊपर। और देखोगे और क्या समस्याएं थी, तो at least 10 lakh people were killed on both sides of the border in partition related violence. 10 lakh से ज्यादा लोग जो है वो अपनी जान गंवा देते हैं इस विभाजन में। तो ये भी क्या था, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि आगे कैसे रहेंगे। जैसे ब्लैक्स और व्हाइट्स के बीच में डिफरेंसेस थे ना, कंफ्लिक्ट्स थे, तो यहां पे भी कंफ्लिक्ट्स उस समय पे पैदा ही होते और घाव जब क्या रहते हैं एक तरह से ताजा थे, तो उस समय पे उन घावों को संभालना और मुश्किल था। क्लियर हुआ? The British has left it to the rulers of the princely states to decide whether they wanted to merge with India or with Pakistan or remain independent. अब क्या है कि ब्रिटिशर्स ने जाते जाते भी क्या है पूरी खिचड़ी बिगाड़ के ही गए थे। कैसे? तो ब्रिटिशर्स ने एक ऑप्शन ये देखा है कि इन, जो प्रिंसली स्टेट्स है ना, मतलब जो राजा रजवाड़े थे, क्या था कि एक तो ब्रिटिश प्रोविंसेस थी पूरी, एक पाकिस्तान बन गया, एक इंडियन मतलब एक इंडिया बन गया, और जो बचे हुए राजा रजवाड़े थे, राजा रजवाड़ों को तीन ऑप्शन दे दिए, इंडिया के साथ मिल जाओ, पाकिस्तान के साथ मिल जाओ, या फिर इंडिपेंडेंट रह लो। तो उस बीच में हमें यह देखना था कि इंडियन टेरिटरी की इंटीग्रिटी बनी रहे, ठीक है, मतलब इंडियन गवर्नमेंट को ये देखना था ना कि ऐसा ना हो कि पता लग रहा है कि ये इंडिया है, बीच में जैसे हैदराबाद ना नकुर कर रहा था कि मुझे नहीं मिलना है, भोपाल भी ना नकुर कर रहा था, कश्मीर ऊपर ना नकुर कर रहा था कि हमें इंडियन यूनियन के साथ नहीं मिलना, तो हमारा देश ऐसा रहता फिर कुछ कि बीच बीच में कहीं कहीं पे अलग देश होते। तो इनको परसुएट करना, इन्हें इंडियन यूनियन के साथ मिलाना, कैरेट और स्टिक जो भी स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करना पड़े उस तरीके से, ये एक चैलेंज था, ठीक है। पॉवर्टी का एक बहुत बड़ा चैलेंज था, मतलब मल्टीपल चैलेंजेस थे जिन स्थिति में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया। तो अब क्या होगा कि ये इंडिपेंडेंट रहने के पास इनका, इनके पास ऑप्शन था, तो इन प्रिंसली स्टेट्स को इस तरह से आपको क्या करना पड़ेगा, परसुएट करना पड़ेगा, उस तरह से मनाना पड़ेगा कि आ जाओ आप इंडियन यूनियन के साथ मिल जाओ, और वो चीजें रिफ्लेक्ट होना चाहिए इंडियन Constitution में। तभी आप देखते हो इंडियन Constitution में क्या है कि कुछ स्टेट्स को स्पेशल स्टेटस दिया, ठीक है। तो ये सारी स्थिति थी, ये सारी सिचुएशंस थी जिनमें हमने क्या करा, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया। आगे समझ में, तो making of the Indian constitution में आपको बैकग्राउंड समझ आना चाहिए कि क्या परिस्थिति थी, क्या सिचुएशंस थी जब हमने हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। तो when the constitution was being written, the future of the country did not look as secure as it does today, ठीक है। तो जब कॉन्स्टिट्यूशन क्या है लिखा जा रहा था, तो कंट्री का भविष्य जितना आज सिक्योर लगता है, हमें सेफ फील होता है, लोग कहते हैं कि भारत सेफ नहीं है, तो उन लोगों से बोला जाए कि जरा जाके दूसरे देशों में घूम के आओ एक बार। क्यों? क्योंकि जिस तरह से हमारे संविधान में इनकॉर्पोरेटिव इंक्लूसिव नेचर आपको देखने को मिलेगा ना, वो कहीं विश्व में नहीं देखने को मिलेगा। तो उसके चलते क्या है कि आज जितना सिक्योर आपको आपका देश, आपको आपका कॉन्स्टिट्यूशन दिखता है, इतना था नहीं, क्योंकि जो सिचुएशंस थी, जिन सिचुएशंस में बनाया गया उस कॉन्स्टिट्यूशन को, so we should salute to the constitution makers. आगे समझ में, उन्हें एक सलामी दी जाना चाहिए। तो ये कहानी थी। अब क्या हो रहा है, तो जैसे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स के सामने एक चैलेंज था कि वो पास्ट और फ्यूचर के बीच में एक ऐसा ब्रिज बनाए, एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बनाए जो सभी क्या हो, सिक्योर हो। तो जो आज आप देख पा रहे हो उसके पीछे क्या है, उसके पीछे इन सिचुएशंस में जो फाइनेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन बनाए वो है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या पढ़ेंगे, हम वो रास्ता देखेंगे कि what was the path to the constitution, किस तरह से वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, ठीक है, किसने क्या किया, हमारी इंस्पिरेशंस कहां से मिली। तो ये सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको यहां तक चीजें समझ में आई है। Magnet Brains पर इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियोस के फॉर्मेट में अवेलेबल है। ये सभी वीडियोस आपको यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे और इन सभी वीडियोस को आप हमारी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। वेबसाइट पर जाने के लिए आपको क्या करना होगा, magnet brains dot com search करना होगा, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी, उस पर क्लिक करना है। आप जिस भी क्लास में अपनी क्लास सेलेक्ट कीजिए, आपके सामने चैप्टर आ जाएंगे, मतलब सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। आपको जो सब्जेक्ट पढ़ना है सब्जेक्ट को सेलेक्ट कीजिए, आपके सामने क्या आ जाएंगे, चैप्टर आ जाएंगे, टॉपिक आ जाएंगे, सब टॉपिक आ जाएंगे। आराम से घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कीजिए। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए, क्योंकि Kindergarten से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सब कुछ Magnet Brains पर अवेलेबल है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.